आज हम बनाएंगे ये tasty bread rolls. बहुत ही टेस्टी ये बनेंगे और झटपट से बन जाते हैं और मार्केट से भी ये बेहतर टेस्ट देंगे आपको। तो चलिए बनाते हैं। इसके लिए मैंने एक बड़ा साइज़ का प्याज लिया है, इसमें डाल दिया है नमक, एक चम्मच जितना मैंने इसमें डाल दिया है धनिया पाउडर और आधा छोटी चम्मच इसमें मैंने डाला है जीरा पाउडर। इसे हाथों से ना थोड़ा सा मसलते हुए मिक्स कर लेंगे। इससे क्या होगा, प्याज थोड़ा सा नरम हो जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा थोड़ा। छः से सात मिनट के लिए हम साइड में रख देते हैं। अब हम इसका स्लरी बनाते हैं। स्लरी के लिए मैंने एक कटोरी में तीन बड़े चम्मच कॉर्नस्टार्च ले लिया है। थोड़ा सा नमक डाल के पानी डाल देंगे, फिर इसे घोल बना लेंगे। ध्यान रखिएगा इसमें कोई लम्प्स ना बने, मतलब कोई गुठली इसमें ना रहे। अच्छे से घोल तैयार कर लेंगे। अब ब्रेड के जो स्लाइस लिया है मैंने उसके एजेस को काट लेंगे। इस तरह से इसका जो ब्राउन वाला हिस्सा है ना उसे काट के अलग कर देंगे। देखिए हमारे ब्रेड स्लाइस तैयार है। देखिए जो प्याज हमने मसल के रखा था वो थोड़ा सा सॉफ्ट हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे तीन उबले हुए आलू, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स मैंने डाला है और थोड़ा सा काला नमक। आप अपने स्वाद के हिसाब से चिली फ्लेक्स को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। थोड़ा सा कटा हुआ धनिया पत्ता डालेंगे और इसे हाथों से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत ज़्यादा बड़े टुकड़े इसमें नहीं होना चाहिए, नहीं तो हमारे ब्रेड रोल अच्छे से बनेंगे नहीं। अब हम क्या करेंगे, एक बर्तन में ले लेंगे थोड़ा सा पानी। इसमें ब्रेड के स्लाइस को ऐसे हल्का सा डिप करेंगे, ज़्यादा समय नहीं रखना है इसमें, नहीं तो ब्रेड टूट के बिखरने लगेगा। फिर इसे अच्छे से हाथों से दबा के इसका जो एक्स्ट्रा पानी है ना निकाल लेंगे, लेकिन बहुत ज़्यादा ज़ोर से दबाना नहीं है, नहीं तो फिर ब्रेड टूट जाएगा। फिर हम क्या करेंगे, जो मसाला हमने बना के रखा है उसमें से थोड़ा सा लेंगे और इस तरह से बीचों बीच रख के चारों तरफ से इसे बंद कर देंगे। देखिए इस तरह से बहुत ही अच्छे तरीके से इसे बंद करना है। ये बहुत आसान तरीके से हो जाता है, ज़्यादा मेहनत नहीं लगती। अब इसे हम मनचाहा शेप दे देंगे। आप चाहे तो इसे गोल बना सकते हैं, मैंने इसे सिलेंडर शेप में बनाया है। जो स्लरी हमने तैयार किया था उसमें इसको हल्का सा डिप करेंगे। डिप करके इसे निकाल लेंगे तुरंत, ज़्यादा समय उसमें रखना नहीं है। फिर ब्रेड क्रम्ब से हम इसे अच्छे से कोट कर लेंगे। अगर आपके पास ब्रेड क्रम्ब नहीं है तो आप घर पे ही बना सकते हैं। हमने जो ब्रेड के स्लाइस काटे थे ना साइड वाले हिस्से, उसको हल्का सा तवे पे रोस्ट करके आप पाउडर बना सकते हैं मिक्सी में, तो ब्रेड क्रम्ब आसानी से घर में बन जाएगा।
अब हम इसे क्या करेंगे, मीडियम हॉट ऑयल में फ्राई करेंगे। देखिए इस तरह से इसे उलट पुलट करते हुए फ्राई कर लेंगे। इसे सुनहरा होने तक पकाएंगे। बहुत ही टेस्टी ये लगता है दोस्तों, घर पे ज़रूर ट्राई करिए। बहुत आसान तरीके से बनता है। आप चाहे तो बच्चों को इसे टिफ़िन बॉक्स में भी दे सकते हैं, बच्चे खुशी खुशी खा के इसे आएंगे। और शाम के चाय के लिए तो ये परफेक्ट snacks है। ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिए। आपको कैसा लगा हमें बताइए। चैनल में नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हाँ, हमारे वीडियो को देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जैसे हमारे चैनल के सारे नोटिफिकेशन आपको मिल सके। देखिए कितना परफेक्ट ब्रेड रोल बन के तैयार है।